दोस्तो हाजर एक होर वीडियो रिपोर्ट लाके चैनल रितेश लखी अनप्लाग दी अज दी इस वीडियो रिपोर्ट नू बनाय जानता सबब है पंजाब नू एक नवा डीजीपी मिलना यानि की पंजाब दा एक नवा पुलस मुखी विरेश कुमार पावरा उना नू प कोड़ ऑफ कंड़क्ट लाक दियांसार ही पंजाब देवीचिक नवा डीजीपी है जो कि अगले दो साला तक पंजाब दा डीजीपी रहेगा रिपोर्ट मैं कई दिना तो थोटी नजर करना चाहरे है ऐसी जिस्ते तहर की मैं गाल करना चाहन दा से भी किमें डीजीपी कि कि यसी वी स्टेट दा ते पंजाब खास करके अपना सूबाँ है ओसते डीजीपी नो रked करना पूरा और प्रॉसेस की है इस पूरे दी पूरी परनाली दे पिछके केड़े पैमानें काम कर देने केड़े फORMBूलें काम कर देने की उसता क्रैटेरियन है प्रकाश सिंग ज इस वास्ते भी जरूरी है क्योंकि पंजाब दे डीजीपी दा ओधा वी ते पांच सालां दे विच बहुती उतले पंदर उत्ते उस्दा सियासी करण होया है एक पॉलिटिस साइजड एक ओधा बाढ़के रहा गया है आपां पिछले 5 सालां दे विच पंजाब दे विच पांच डीजीपी देखे ने सुरेश कुमार अरोडा जड़े डीजीपी सन 2017 दे विच दिनकर गुपता उस्तोबाद आंदे ने ते वी ते तकरीबन देड़ दो महीने दे वखवे दे विच इतिन डीजीपी बदलते गए जिना विचो एक डीजीपी यानि की वी के पावरा पहले शायद अजे है डीजीपी ने जिना नो की कि सही क्रेटेरियन पैमानने टेक साफ नीर दे नाल अपॉइंट हुंदा हुए आपां वेख पा रहे हैं हाला की दिनकर गुपता रा भी कलंबा चोड़ा कारजकाल सी सम लेकिन एस पैनल दे वी जो की यूपीएसी वनों पेजिया गया इस दे वीच पहला आना दिनकर गुपता दे ही पेज जा गया सी सो दिनकर गुपता जिना नों अक्तूबर चार 2021 हटाया गया सी उनना नों एक बार फियर के इंदर दे पैनल तो आ रहा सी सो आज ली तरीक हसामनल जा आपा देखिए था दिनकर गुपता एक वेल डिजर्ब डीजीपी पंजाब दे हो सकते था लेकिन ओना नू कई साल पहला ही पंजाब दा डीजीपी बनाता गया सी से उना नू लेकर एक मुकम बहुत ही लंबे चोड़े पदर दी मकदमे बाजी जड़ी सी सुप्रीम कोड तक पहुंची पहना कैट ने उना दे खिलाफ एक जड़ी अप्लिकेशन अरजी पाई गया सी उसनों मंजूर कर लिया उना दे नियुकती नू रद कारता सी फिर हाई कोड ते सुप्रीम कोड ते बीच जाके ओना नू रिलीफ मिले ते ओ पंजाब दे डीजीपी ओदे ते रह पाई फैसला नवंबर दोहजार इकी दे बीचोना दे हाक बिच आया सी इसनों चुनौती मुहमद मुस्तफा आते सिधार्त चटोपाद है वल्लो दित्ती गई सी ते इस केस नों आज दिस रिपोर्ट बीच समझांगे ते इस केस नों आपाँ प्रकास सिंग वर्सेज यूनियन आफ इंडिया दे ओस केस दी रौशनी दे भी समझांगे जिस तहत की पारत दे बीच किसी भी सुबे दे डीजीपी दी नुकती या ओस दी अपॉइंटमें या थे पंजाब दे डीजीपीया नों लाएके इनने विवाद क्यों रहे इना होते आईए साब तो पहला मैं तो नों निस सो सततर दे लाके जाना चाहाँगा 15 नवंबर उननीस सततर दे विच एक नैशनल पुलिस कमिशन बनाया जानदा है इस नों बनाऊंदा मकसद है कि इस बनों कुछ सिफार्शा दितिया जानी है हुंदिया ने जो कि दितिया जान दिया ने उनना सिफार्शा ना मकसद है हुंदा भी पुलिस दे सिस्टम नों थोड़ा जा बैतर बनाया जा सके निर्पाख बनाया जा सके ते उस दी जड़ी फंक्शनालिटी है उस दे या किसी ओदे होते उननों रखे जान दी लोड है, उननों दी continuity ते उनना दी जड़ी, ज़सनों कहने दे भी consistency उनना दी जड़ी functionality दे विच आ सके, तो कई सुझा एस Commission मुलो दिते जान देने, लेकिन असी वेक्षा भी एस Commission दे सुझा तकरीबन तिन दहा के तक देश विच ल परकाया गया ते उनना वननों एक petition पाती गई, जिस दी सुनवाई एक लम्मे चोड़े वक्वेद दौरान होई ते 2006 दे विच सुप्रीम कोट ने उस प्रकास सिंग दे केस दे विच बहुत ही व्यापक पद्दर उत्ते guidelines देती हैं, जिस दे विच की सब तो एहम जड़ी guidelines किसी भी सूबे दे पुलस मुखी यानि की DGP दी appointment नू लेके सी, इस दे एक broad criterion इस judgment दे विच फिक्स किता गया, ते Union Public Service Commission नू एस बारे जड़िया कुछ गाइडलाइन्स है गयाने, उनना नू ड्राफ्ट गाइडलाइन्स जिनना नू बाद विच किया गया, उनना नू ब सर्विस होनी चाहिए दी सी, किसी भी DGP लगण वाले अफसर्दी कटों का 30 साल दी सर्विस होनी ज़रूरी है ते ओस दा ADGP रैंक उत्ते होना ज़रूरी है, तो पहली जड़ी कंडिशन सी ओसी सिनियोरिटी, दूसरी कंडिशन सी ओधा ओवरॉल एक चंगा रेकर्ड, य किसी भी IPS अबसर दिया है, रिपोर्ट सुन दिया है, जिर दी विच कि ओधा विवार, कंड़क्ट, किना चंगा माडा सी, उस बारे हर एंट्री रेजिस्टर होन दी है, उसनों एक्जामिन किता जाए, ते तीसरा पैमाना सी उस दी रेंज आफ सर्विस, यानि कि उस दा ज रेंज आफ एक्सपीरेंस देखे जावे, उन्हें वाख वाख पोजीशन दे विच काम किता होए, ते ना तिन ब्रॉड पैमानिया, जिस दे विच की सिनियोरेटी, मेरिट अथे रेंज आफ सर्विस, एतिन नों पैमानिया, उते किसी भी सूबे दे डी जी पी दी चोन हो केते, UPSC दी उस एंपैनलमेंट कमेटी दी बंतर नों समझना भी बहुत जादा जरूरी है, जिसनों की काफी हाथ तक प्रकाश सेंग दी उस जज़्जमेंट दे विच ही स्पैल करता गया सी, सुप्रीम कोट वल नों, बात दे विच जड़ी ड्राफ्ट गाइडलाइन्स बनिया, UPSC दीया, उनना दे विच भी हूँ बहु इसी सिरूप नों अगे लगया गया, तो उस तहत, UPSC दा चेर्मेन या फिर उस दा कोई भी मेंबर इस एंपैनलमेंट कमेटी दा मेन फंक्शनरी सी, इस तो इलावा के इंदर दे होम सकतर, पंजाब या किसी भी सूबे दे चीफ सकतर या फिर उसे सूबे दे DGP तो इलावा एक सेंट्रल जेडियां पारा मिलिटरी फोर्सेज या सेंट्रल पुलिस ओर्गनाजेशन दा एक सीनियर फंक्शनरी, तो पंज मेंबरां दी एंपैनलमेंट कमेटी जो की 2009 तो बाद जिसने काम किता, अलाग अलाग आते सूबे आवलनों बनाये जाने वाले जेडे अपने संबंदत पुलिस एक्ट सेंट जिना विच पंजाब पुलिस 2007 दा एक्ट भी शामल सी, उना दी जेडी ओवराल स्पिरिट सी, ते उना दा जेडा मार्क दर्शन सी, ओ परकाष सिंग वर्सिस यूनियों आफ इंडि अपने असामनाल कुछ अजेहे जेडे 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 प्रोविजिन्स पासक दियां सन एना एक्ट दे विच जो कि ओस स्टेट या ओस राजदी लोड़ दे मताबक उना वलनों अनुकूल पाए गए हों, तो ए सारा दा सारा प्रोसेस जेड़ा सी 2009 तो बाद शुरू हो जा सुरेश अरोडा दी रिटार्मेंट नेडे सी लेकिन उना नू एक तो बाद एक तिन एक्स्टेंशन दित्तियां गई या तिन तिन छेछे महिने अलाग अलाग वक्वें लिए एक्स्टेंशन उना नू दित्ती जान दी रही थे इस दा मक्सर जड़ा मैं पहला भी के सुरेश अरोडा सन ते उना नू एक्स्टेंशन ना लगातार एक तो बाद एक दित्तियां जा रही हैं सन इस फिराख दे विच की अगला जड़ा डिजी पी ओ दिनकर गुपता नू ही बनाया जा सके ओस दौर दे विच कई जड़ियां पेटिशना सन ओ सारे दी सारी जड़ि कवायत सी इस नू चुनौती देन वालियां सुप्रीम कोड को पहुंचिया 2018 ते 2019 दे विच दो बार सुप्रीम कोड नू अपने 2006 दे प्रकाश सिंग वाले केस दी क्लारिफिकेशन पंजाब तो उठियां इना लिटिगेशन दे ही संदर बिच देनियां पईयां क्योंकि हो एरिया सी कि सुरेश रोडा नू जड़ियां एक्स्टेंशन आ बहुत छोटे-छोटे समय ले दे रियां देतियां जा रियां सन कैप्टन अमरिंदर सिंग दी सरकार वालों तो चुनौती ए आरे सी कि यानि कि चैलेंज इसनों इस पास दे किता जा रहा है सी कि तुसी ए एक्स्टेंशन आ क्यों दे रहो सुप्रीम कोर्ट ने जड़ी पहली क्लारिफिकेशन अपने उस प्रकास सिंग वाले केस दे विच जजमेंट दे विच किती हो एसी कि कोई भी सूबा सरकार कटो काट तिन महीने पहला अपनी जड़ी भी परपोजल हुन दिये यानि कि जड़े भी अपसराद आएक पैनल हुन दा है या उन्ने कोई डीजीपी होटाना है तिन महीने पहला ओ जड़े है ओ यूपीएसी नूँ पेजे यूपीएसी दीजड़ी एक पैनलमेंट कमेटी हुन दी है ताकि ओ तिन महीने दे विच नवा डीजीपी ओसदा ना या ओ पैनल नूँ चूज करके स्टेट गवर्मेंट नू रेफर कर सके इस दा बड़ा कारण नहीं सी क्योंकि डीजीपी नूँ एक्स्टेंचना लास्ट मोमेंट दे दित्तिया जा रही है सन डीजीपी दा कारजकाल खतम होन वाला हुन दा सी ते सामने ना तार लिस्टा पे जियां गईयां हुन दियां सन इस वास्ते सुप्रीम कोर्ट नू एक क्लारिफिकेशन देनी पई एक हिदायत दी शकल दे विच विक सुपा सरकार कटो कट तिन महिने पहला कोई भी डीजीपी दा जदो ओदा या उस दी रेटार्मेंट हुन दिया उस तो पहला अपनी प्रपोजल सानुप पे जे ते इ सी वी जेड़े भी अफसरा दा ना UPSC दे इस पैनल नू पे जा जाए यानि कि जड़ा भी पंजाब दा या किसी भी सूपे दा अगला डीजीपी बनना हुन दा है उस दी कटो कट दो साल दी सर्विस बची होनी चाहे दिया हुन ए डिरेक्शन ता सुप्रीम कोर्ट ने द मार्च 2019 दे विच सुप्रीम कोर्ट ने एक होर क्लारिफिकेशन जेडी सी उस नू दिता यानि कि एक होर डिरेक्शन दिती जिस तहत कि एस वार उनना ने एक कहा कि पंजाब दे विच जड़ा ओफिशिटिंग तुसी डीजीपी यानि कि डीजीपी नो एक्स्टेंशन ले क्लियर समा होना चाहिदा है लेकिन एस दे नाल कई होर अफसरान दा जड़ा हक है डीजीपी बनन दा ओस तो वह वांजे हो जणगे मिसाल दे तोर ते किसी अफसर को एक साल दा समा है या डेड़ साल दा समा है ओना हलातना दे बिच ओस दे नाल एक बहुत बढ़ा तक्का ते इंजस्टिस होएगा ते उस तो कई काफी जूनियर लेवल दे जड़े अफसर होनगे और डीजीपी बन सकनगे तो एस चीज़ों त्यान बिच राखते होई सुप्रीम कोट ने अपने क्राटेरी नो थोड़ा जा टोन डाउन किता जिस तो बाद कि सुप्रीम कोट दी क्लियर कट समा जड़ा है वो बचया होना चाहिदा है तो इस हिदायत दे मताबक एक क्लियर सी कि जे कोई भी IPS अफसर जो की ADG पंदर दा होवे तीस साल दी उस दी सर्विस हो चुकी होवे ते उस दे छे महिने दा कारजकाल बचया होया होवे उस दा ना जड़ा है उस लिस दे विच पे जा सकता है जिस दो बात की UPSC दी Empanelment Committee ने उस पैनल दे विच चांटी करके तिन अफसरादा जड़ा पैनल है उस दो स्टेट गवर्मेंट दो रेफर करना होंदा है एक बड़ी वड़ी रिलीफ भी सी तो इस दा दूसरा मतलब AC की जे किसी अफसर दे छे मह इनने बचे ने ता ओ आनवाले दो साल तक एक्स्टेंशना लेल है के पंजाब दा डीजी पी वी कंटीन्यू कर सकता है तो इस तरीकी दे इंटरप्रेशन इस 2019 दी जजमेंट दी मोटे मोटे तौटे समझी जा सकती है लेकिन इस तो बात जदो दिनकर गुपता डीजी पी इनना बलनों Central Administrative Tribunal दे विच चुनाती दिती गई ते हरानी दिगा ले सी भी Central Administrative Tribunal ने इना दी उस एप्लिकेशन उस सही मन्या ते ए पाया कि दिनकर गुपता डीजी पी दी जड़ी न्यूक दी किती गई ओ प्रकास सिंग दी जजमेंट दी जड़ी डिरेक्शन संते उस स्पिरिट दी वालेशन सी तो उस वक्त निरस्त कारता गया सी डीजी पी दिनकर गुपता दा जड़ा चोन सी उस नूँ इलीगल करार देता गया सी Central Administrative Tribunal वलों इस दे खिलाफ डीजी पी दिनकर गुपता हाई कोट जान देने हाई कोट ने कैट दिया जड़ी रूलिंग स अग्षी पार फेर चुनाती दिती गी हाई कोट दे फैसले नूँ तो अखीर दे विच सुप्रीम कोट दे विच एस केस दे उत्ते तकरीबन एक डेड़ साल जड़ी सी सुनवाई चली सुप्रीम कोट दा फैसला नवंबर दो हजार इकी विच आया इस तो पहला सहोता नूँ अक्टिंग डीजीपी लाता गया सी लेकिन नवंबर दो हजार इकी दे भी जड़ा फैसला आया ओ दिनकर गुपता दे हाक भी सी ओस फैसले दे मताबक कोई बदीकी नहीं होई सी क्योंकि एक जड़ी चनौती मुहमद मुस्तफा ते चटोपाद है वलो दित् एक ता क्राइटेरिन देना छेड़ चाड़ होई ते दूसरा जड़े कोर पुलिसिंग एरिया जिदा मैं पहला भी जिकर किता सी विए मन्या गया भी वी कोर पुलिसिंग एरिया जिस विच की लाइन ओडर नू मेंटेन करना परताल इन्वेस्टिगेशन इस तो इलावा जड़ी इंटेलिजन्स दी सेवामा है गिया ने होर कई पैमाने है गिने जिस विच की एड्मिस्टेशन वगारा जड़ा अनुबव होंदा है किसी भी अफसर दा जो की डीजीपी या एडीजीपी रैंक्स दे रहा है उन्हें वक वक जड़ो डिपार्टमेंट्स काम केता गया या UPSC दी एमपैनलमेट कमेटी ने उसनू मन्या भी उस दे विच पैला नंबर इंटेलिजन्स दा आन्दा सी सुप्रीम कोड दे विच मुहामद मुस्तफा ते चटोपाद है वलनों जड़ी चनौती दिती गए सी उस दा आधार ए सी कि दिनकर गुपता नू अकॉम इस तरीके दा पैमाना बनाके दिनकर गुपता नू पंजाब दा डीजीपी लाता गया जदो की इना अफसराना दे मुताबक लाइन ओर नू मैंटेन करना इस दिना इन्वेस्टिगेशन दे होर बड़े कोर पोलिसिंग दे एरिया सन जिना दे विच प्राथमिक्ता जे द नूती दा एक होर अधार जड़ा मुहमद मुस्तफा ते SS चटोपाद है खास करके चटोपाद है वह लो बनाया गया ओवी सी की जड़ी एंपैनल्मेंट कमेटी ने दिनकर गुपता दी चोण किती सी ओस बीच डीजीपी सुरेश अरोडा सी ते सुरेश अरोडा क्योंकि म पैनल्मेंट कमेटी ते विच सी ते चटोपाद है SS चटोपाद है ने लजाम लगाया कि डीजीपी सुरेश अरोडा जिना दे खिलाफ उना वननों एक ड्रग दे केस विच हो रही तफ्तीश दे विच उना तक्वीस जांच दा दारा पहुंच दा है ते इस बारे उना वन पैंशन सी एस नू भी सुप्रीम कोट ते थरले रेवल ते हाई कोट ने नहीं सी मन्या सो सारे जड़े इतराज सन जिना दे विच पहला मुख इतराज था एस ही वी कोर पुलिसिंग एरिया दे रूफ पिच इंटेलिजेंस ता यानि की खुफिया जड़ा मैकमा होंदा है उस दे विच किसी भी अफसर दे काम करन दी जड़ी मयाद है उस नू एक मेन क्रेटेरियन क्यों ले आ गया है ते जड़ा डीजीपी सुरेश रोडा दा उस पैनल दे विच मवजूद होना ते एसस चटोपाद देना लवित करा करना इस आर्गुमेंट नू भी सुप्रीम काफी लेट सी उस पक तक कैप्टन अमरिंदर सिंग भी लात चुके सन ते जे कैप्टन अमरिंदर सिंग ना भी लात देता तेन चार होर महिने तो बार दिनकर गुपता नू और दे तो किसी नवे सरकार बन दी सूरत दे विच हटना ही पहना सी सुप्रीम कोट सी उस दे विच एक प्योरली टेक्निकल ग्राउंड उत्ते ते प्रकाश सिंग दी जड़ी जजमेंट सी 2006 वाली प्रकाश सिंग बसेज यूनियन ऑफ इंडिया जिस तहत कि UPSC दी इंपैनल्मेंट कमेटी ही चोन कर दी है उस पैनल दी ते उस तो बात ज़ कोई भी कारण जड़ा है और UPSC नो परदान करन दी लोड नहीं क्योंकि मुस्तफा ते चटपाद है वलनों चैलेंज देते गए सान उनना वलनों दस्या गया से भी कोई रीजन नहीं दस्या जा रहा है वी सान नो क्यों इस दे विच एक्स्क्रूड किता गया है बात दे सुप्रीम कोट ने इस चीज नो इस्टैबलिश किता कि एस लई जड़ी UPSC नी इंपैनलमेंट कमिटी है वो किसी दी जवाब दे नहीं है यानि कि उस नो कोई वी रीजन दे लोड नहीं है वी किसी अफसर नो उस ने उस पैनल दे विच क्यों नहीं पॉइंट किता जे फ सुप्रीम कोट नो दो वार अपने ही 2006 दे उस फैसले दे विच क्लारिफिकेशन देनिया पाईया तो पंजाब दा DGP बनना एक बहुत आखा काम सी आज वी के भावरा पंजाब दे DGP बनने नहीं ते मैं जिवें पहला रिपोर्ट दे शुरुआ दे वें जिकर किता है श अलाकि देनकर गुप्ता दी जेडी बताओ DGP नियुकती सी ओस बीच भी अखीर दे विच सुप्रीम कोट ने कुछ भी गलत नहीं पाया सब कुछ सही सी लेकिन जे आपा पूरे दी पूरे कटना करम नो देखिये ते ओस सीरीज नो देखिये जिस तहाई कि सुरेश रोण नो कुमा फिरा के जे किसी अफसर नो फेवर देनी चाहोता ओ दे सक देखियो तो ये फेवर किसी काफी हाद तक दिनकर गुप्ता नो दित्ती भी गई ज़गी होर बते रहे जे है अफसर सन जोकी क्वालिफाइड वी सन उस क्राइटेरियर वीच फिट भी हो सक दे सन क्यो अपने कारजकाल दे बिच कई वड़ीया जडिया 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 प्रापतियां कह लिए या जड़े कामो ना मों किते गर ओदे विकरम सिंग मजीठ हे खिलाब केस दिस्टर कारना जो कि ओना दी अपनी हिदायत उते मुहाली देख ठाने दे बिच किता जाना तो और DGP नो अपने सिरुत्ते लेंदी लोड सी, जिसनों लेगे पूरे देश देवी चैड़ा वड़ा विवाद है. SS चटोपाद्ध है दे पंजाब दे DGP ना कंटीन्यू करन दा एक वड़ा कारण 2019 दी सुप्रीम कोट दी ओक लारिफिकेशन साबत होई, जिस तहत की सुप्रीम कोट ने क्लियर कारता सी, भी कटो कट 6 महिने दा टर्म, यानि की क्लियर कारजकाल दा समा बचया होना चाहिए रेटार्मेंट तो पहलना किसी भी अफसर दा जे उसनों DGP बनाना है, जो की समा चटोपाद है को नहीं सी, क्योंकि 31 मार्च 2022 चटोपाद है दी रेटार्मेंट सी, जो की चारे सी है, पंजाब सरकार चारे सी भी ओव बताओ DGP कंटीनू करन, उसे फिस वास्ते कंटीनू नहीं कार पाए, क्योंकि 2019 दे बीच पंजाब सरकार बननों, जो क्लारिफिकेशन सुप्रीम कोट को मंगी गई सी, जो मैं जिकर पहना कर चुका है, सुप्रीम कोट ने कलीर करता सी, भी कोई भी अफसर जिसनू की तुसी इस कंसिडरेशन जोन बिच लेन दे हो, उसता कटो कट 6 महिने दा समा बचया होना चाहिए, हलाकि पंजाब सरकार ने कोशिश भी किती, यह जड़ी कट अफ डेट है, यह 4 अक्तूबर 2021 जिस दिन की DGP दिनकर गुपता अपने ओदे तो हट देने, उस तो थोड़ जी पहला तक प्रियम्ट करवालन दी पंजाब सरकार, लेकिन यह हो नहीं पाया, UPSC ता जड़ाए पैनलमेंट कमेटी सी, उस ने 4 अक्तूबर नो ही कट अफ डेट मननी, तो 4 अक्तूबर दे हसाब ना तकरीबन 4 या 5 दिन दे गैब तो SS चटोपाद है, उनना दा ना उस पैनल दे विच आन तो रह गया, सुझे आपार तकनीकी तोर ते चीज़ नों समझीए, ता शैद सि डीजीपी दिनकर गुपता नों हटाता गया हूंदा, तो आज शैद SS चटोपाद धैदा ना उस पैनल दे विच भी हूंदा, ते ये भी पॉसिबल है कि उस पैनल ने उनना तिन अफसना दे भी चटोपाद धैदा ना पेज आ हूंदा, ते ओ शैद मजाब दे डीजीपी रह भी सकते, लेकिन ये नहीं हो पाया, तो एक बहुती लंबा चोड़ा ते पेचीदा पूरा दा पूरा प्रॉसेस है, ज़िए पूरी दी पूरी परनाली है, जिस तहत होके किसी भी सूबे दे डीजीपी नों चुने आ जानदा है, ते इसलिए अदालता ना हस तक है, त 2006 तो लाके, 2001 तक आपा वेख्या, फिस सुप्रीम कोट ने अलग अलग पढ़ा होते, गाइडलाइन्स भी दित्तियां थे, उननों क्लारिफिकेशन भी अपने देनिया पहिया, क्योंकि बठेरे अजे है, आपा कह सकते है, जिस चोर मोरियां रहियां ने, जिना जरीय सरकार अजे भी अपने मन मर्जी दे, डीजी पिया नों थापना चान दियाने, कोई भी सरकार, कोई भी मुख मंत्री होवे, लेकिन एसे चीज नों ट्रांस्परेंट ते होर बैतर बनान लई ही, एजे निया पुलिस कमिशन या फिर प्रीम कोट दिया गाइडलाइन्स अन इना अज आपा इना गाइडलाइन्स दे तहत एक सही चोण मुझे पंजाब दे विच हुनता हुए, वेख रहता, आसे ही किती जा सकते है, भी पंजाब दी पुलिसिंग लई, पविख दे विच उस तरीके निया, तौमता पंजाब पुलिसिंग दे उत्ते नहीं लगन गया, पंजाब पुलिस ते अफसना हुटे नहीं लगन गया, जिवेख दी तौमता पी ते पंज साला दे विच लग दिया, आया ने, तो खाना जंगी ओ आपस दे विच जड़ी कुड़तन या, आपस दे विच एक दूसरे हुटे किचर उचालन दा जड़ा के लंबा चौड़ थोड़ी जी वदी होगी, थैंक यू सो माच